जब लोग आपकी बुराई करते हैं तो बिलकुल परेशान ना हूँ वास्तव में वो लोग आपको महत्व देने का कोई और रास्ता जानते ही नहीं है कभी भी उनसे मट डरिये जो बहस करते हैं पर उनसे जरूर डरिये जो छल करते हैं ये दो बातें अपने अंदर बैदा कर लो एक तो चुप रहना और दूसरा माफ करना क्योंकि चुप रहने से बहतर कोई जवाब नहीं और माफ कर देने से बहतर कोई सजा नहीं जिन्दगी में कभी भी अपने हुनर पर घमंड मत करना क्योंकि पत्थर जब भी पानी में गिरता है तो अपने ही वजन से डूप जाता है जीवन में तीन लोगों को कभी मत भूलना पहला मुसीबत में साथ देने वालों को और दूसरा मुसीबत में साथ छोडने वालों को और तीसरा मुसीबत में डालने वालों को जहां दुसरों को समझाना कठिन हो, वह खुद को समझा लेना ही बहतर होता है खुश रहने का सीधा एक ही मंत्र है उम्मीद अपने आप से रखो, किसी और से नहीं, किसी को दुख मत देना किसी को उजाड कर बसे तो क्या बसे, किसी को रुला कर हंसे, तो क्या हंसे दूसरों की जंदग्यों में ज्हांकने से कुछ नहीं मिलने वाला यँकीन मानिये आपकी जिंदगी में ऐसा बहुत कुछ है जो इंतजार कर रहा है कि आप अपनी जिंदगी में ज्हांकने रिश्टे निभाते निभाते बस एक ही बात समझाई कि अगर किसी को हद से ज्यादा प्यार करोगे तो वो इनसान तुम्हें रदि के भाव समझ लेगा जरूरत से ज्यादा सब्र करना भी मानसिक तनाव बन जाता है परिवार में मीठे बनकर चालाकियां करने वाले लोग एक दिन जिन्दगी में अकेले खड़े नजर आते हैं अपनी बातों से पलटने वाले लोग खुद के भी सगे नहीं होते हैं इनसान की नजर में जो पैसा दे सके वही रिष्टेदार है और जो ना दे पाए वो बिलकुल बेकार है यह दुनिया बहुत मतलबी है यहां मतलब खत्म तो समझो रिष्टा खत्म आपका किरदार कितना भी साफ क्यों न हो लोग आपके बारे में वही सोचेंगे जो उनके मन में होगा जिनके जवाब तक नहीं मिलते थे उनके सलाम आने लगे वक्त बदलते ही निम पर भी आम आने लगे इंसान चाहे अंदर से कितना भी भरा हो लेकिन प्रेम के लिए हमेशा खाली ही रहता है देर लगती है मगर समझ आ जाता है कि कौन कैसा है नजर आ ही जाता है दिखावा करते हैं कुछ लोग अपने पन का लेकिन वक्त आने पर सब समझ आ ही जाता है मन जैसा भिखारी दुनिया में आपको कहीं नहीं मिलेगा बंद कर दिया सापों को सपेरे में यह कहकर कि अब इनसान ही इनसान को डसने के लिए काम आएगा चुरिष्टों को वक्त के हाल पर छोड़ना बहतर है आखिर वक्त ही बताएगा उन्हें संभालना है या अधूरा छोड़ना है यह कल युग है हाँ लोग खुद की परेशानी से कम बलकि दूसरों की खुशी से ज्यादा दुखी होते हैं हमने उनको भी जाते देखा है जो जिन्दगी भन रुखने का वादा करते थे प्यार में बस इतना जरूरी है कि यदि एक चुप हो जाए तो दूसरे को समझना जरूरी है हर इंसान अपनी जिन्दगी में यू तो बिजी होता है मगर हमें चाहने वाला हमारे लिए टाइम निकाल ही लेता है आज कल बरताव और दोस्ती नोटों के जैसे हो गए है हमेशा डर लगता रहता है कहीं नकली तो नहीं है शुक्र करने वाला कभी गरीब नहीं होता और सब्र करने वाला कभी नाकाम नहीं होता शिकायत कितनी भी कर लो शिकायतों से घर नहीं चलता फिर उम्र चाहे जो भी हो कमाना तो पड़ता है खुद पर भरोसा करना परिंदों से सीखो जब वो शाम को घर लोटते हैं तो उनकी चोंच में कल के लिए कोई दाना नहीं होता बुरे वक्त में अपनों के ताने दोस्तों के बहाने और गम भरे गाने रोज सुनने पड़ते हैं घाव कभी कभी इतने गहरे हो जाते हैं कि जिन्दगी खत्म हो जाती है मगर घाव नहीं भरते हैं शब्दों के दांत नहीं होते मगर यह याद रखना कि जब यह काटते हैं तो बहुत दर्द होता है दोस्तों मेरी बातें अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट में यस जरूर लिखे धन्यवाद